करंट रेशियो के बारे में हमने कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल किया। आप बहुत आसानी से समझ गए होंगे कि किस प्रकार हम करंट रेशियो कैलकुलेट कर सकते हैं करंट लायबिलिटी और करंट एसेट्स के बेस पे। जैसे जैसे हम इस चैप्टर में आगे बढ़ते जाएँगे, कुछ नए फॉर्मूले हमारे साथ जुड़ते जाएँगे, कुछ नए टॉपिक्स पॉइंट हमारे साथ जुड़ते जाएँगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पुराने हमारे जो टॉपिक है, पिछले जो हमारी कैलकुलेशन है वो वहीं समाप्त हो जाएगी। हर क्वेश्चन में जो नए टॉपिक जुड़ते जाएँगे उनके साथ साथ पुराने टॉपिक को भी हम साथ में लेकर चलेंगे। जैसे आगे हमारा जो नेक्स्ट कैलकुलेशन हमारी होगी वो होगी तरलता अनुपात की, यानी कि लिक्विडिटी रेशियो, लिक्विड रेशियो जिसे हम क्विक रेशियो भी कहते हैं, एसिड टेस्ट रेशियो भी कहते हैं। तरलता अनुपात की जब हम गणना करेंगे तो तरलता, जैसे कि हमने तरलता के बारे में जान लिया है कि तरलता यानी कि क्या है। यहाँ पर जब हम तरलता अनुपात की गणना करेंगे तो यहाँ हमारा जो फॉर्मूला होगा वो होगा तरल संपत्ति बटे चालू दायित्व, यानी कि liquidity ratio equal to liquid assets upon current liability. तो करंट लायबिलिटी के बारे में तो हम बहुत अच्छे से जान गए हैं। हमको ये देखना है कि लिक्विड एसेट्स यानी क्या है। हमने टोटल एसेट्स देखा, फिक्स एसेट्स देखा, करंट एसेट्स देखा, अब लिक्विड एसेट्स किसको बोलते हैं ये हमारे लिए यहाँ पे नया हो जाएगा। तो बहुत सावधानी से हमको ध्यान में रखना है, जब हम लिक्विड एसेट्स की कैलकुलेशन करेंगे तो जो हमारी करंट एसेट्स है उसमें से हम दो चीज़ों को हटा देंगे। किन किन चीज़ों को? एक तो प्रीपेड एक्सपेंस अगर है तो, और दूसरा अगर स्टॉक है तो। इन दोनों को अगर हम बाहर निकाल दें तो बचा हुआ करंट एसेट्स ही हमारे लिए लिक्विड एसेट्स हो जाएगा। एक फॉर्मूले के रूप में हम इसको याद रखना चाहें तो हम लिख सकते हैं liquid assets equal to current assets minus stock minus prepaid expenses. और लिक्विड एसेट्स कैलकुलेट करने के बाद हम करंट लायबिलिटी पे फोकस करेंगे। करंट लायबिलिटी क्या कैलकुलेट करके दी गई है, अगर दी गई है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं तो हमने पिछले पॉइंट में देखा क्या करंट लायबिलिटी की कैलकुलेशन किस किस तरह से हो सकती है, तो हम उसके आधार पर करंट लायबिलिटी कैलकुलेट कर लेंगे और फिर हम लिक्विड रेशियो के फॉर्मूले में उसको रख के बहुत आसानी से लिक्विडिटी रेशियो फाइंड आउट कर सकते हैं। एक चीज हमको यहाँ पर जान लेना और ज़रूरी है, ये जो लिक्विडिटी रेशियो होता है इसके लिए अगर हम आदर्श अनुपात की बात करें तो वो होता है वन इज टू वन, यानी हम यहाँ पर कह सकते हैं कि लिक्विड एसेट्स और करंट लायबिलिटी लगभग बराबर हो तो बहुत अच्छी बात है। तो आइए इससे संबंधित कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल करें।
निम्नलिखित सूचनाओं से द्रवता अनुपात का परिकलन कीजिए। Current liability, calculate liquid calculate liquid ratio from the following information. Current liabilities 50,000, current assets 80,000, stock 25,000, prepaid expenses 5,000, debtors 30,000.
यहाँ पर क्योंकि हमने देखा कि किस प्रकार हमको सबसे पहले जब हम लिक्विडिटी रेशियो कैलकुलेट करते हैं तो उसका फॉर्मूला होता है liquid assets divided by current liability. तो करंट लायबिलिटी तो हमने देख लिया है कि कौन-कौन सी लायबिलिटी उसके अंतर्गत शामिल होती है। पिछले जो हमने क्रियात्मक प्रश्न बनाए उसमें भी हमने देखा था, प्लस हमने एक टेबल भी देख लिया जिससे हम बहुत आसानी से पता लगा सकते हैं कि करंट लायबिलिटीज में कौन-कौन सी मदें इंक्लूड होती हैं। अब हमको लिक्विड एसेट्स क्योंकि यहाँ पर कैलकुलेट करना है तो लिक्विड एसेट्स कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पर हम करंट एसेट्स में से क्लोजिंग स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस जो है वो माइनस कर देंगे यहाँ पर। तो करंट एसेट्स क्वेश्चन में दिया है 80,000 और क्लोजिंग स्टॉक दिया है 25,000, प्रीपेड एक्सपेंसेस दिए हुए हैं 5,000, इनको हम माइनस कर देंगे तो 50,000 जो है वो हमारा लिक्विड एसेट्स हो जाएगा। अब क्योंकि जैसे कि हमने वीडियो में देखा था कि तरल जो संपत्तियाँ होती हैं, लिक्विड एसेट्स होती हैं, वो कौन सी एसेट्स होती हैं जिनको हम बहुत कम समय में कैश में परिवर्तित कर लेते हैं, चेंज कर लेते हैं। जैसे कैश जो हमारे हाथ में है, बैंक जो है, शेयर्स जो है, लेकिन स्टॉक जो है उसको और प्रीपेड एक्सपेंसेस जो है उनको कैश में कन्वर्ट करना इतना इजी नहीं होता और इतना कम समय वो नहीं लेते हैं, काफी ज्यादा समय लेते हैं, तो उनको हम लिक्विड एसेट्स में इंक्लूड नहीं करते। तो यहाँ पर हम करंट एसेट्स में से क्लोजिंग स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस को माइनस कर देंगे तो लिक्विड एसेट्स हमारी आ जाएगी 50,000। तो ये हो जाएगा हमारा liquidity ratio equal to liquid assets is to current liability, यानी 50,000 इक्वल टू करंट लायबिलिटी तो यहाँ पे ऑलरेडी दी हुई है, हम देख रहे हैं 50,000, तो ये हो जाएगा 50,000 इज टू 50,000 यानी कि 1 इज टू वन। निम्नांकित सूचना से तरलता अनुपात ज्ञात कीजिए। Current liability 1 lakh, current assets one lakh sixty thousand, inventories fifty thousand, prepaid expenses ten thousand, trade receivables sixty thousand. Liquid asset, यहाँ पर हमको क्योंकि लिक्विडिटी रेशियो कैलकुलेट करना है और हमने देखा कि लिक्विडिटी रेशियो का फॉर्मूला हम यूज करते हैं liquid asset divided by current liabilities. तो करंट लायबिलिटी तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से दे दी गई है 1 लाख, लेकिन लिक्विड एसेट्स हमको यहाँ पे कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो लिक्विड एसेट्स कैलकुलेट करने के लिए हम देखते हैं यहाँ पर कि एक तो करंट एसेट्स दिया गया है और कुछ ऐसी एसेट्स दी गई हैं जो उनको, जो लिक्विड नहीं होती, बहुत जल्दी हम उनको कैश में परिवर्तित नहीं कर सकते, जैसे कि यहाँ पर इन्वेंट्रीज दी गई है और प्रीपेड एक्सपेंसेस दिए गए हैं। तो इसको हम करंट एसेट्स में से माइनस कर देंगे तो हमको लिक्विड एसेट्स मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम फॉर्मूला बेस पे लिखेंगे liquid assets equal to current assets minus inventories minus prepaid expenses, यानी one lakh sixty thousand minus fifty thousand minus ten thousand, तो 1 लाख जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका लिक्विड एसेट्स।
अब लिक्विड रेशियो आपको कैलकुलेट करना है, लिक्विड एसेट्स हमने कैलकुलेट कर लिया और करंट लायबिलिटी ऑलरेडी क्वेश्चन में दी, दी गई है, तो हम बहुत आसानी से फॉर्मूला लगाकर लिक्विड रेशियो कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये हो जाएगा liquid ratio equal to liquid assets divided by current liabilities, यानी कि one lakh divided by one lakh, ये हो जाएगा आपका liquid ratio one is to one. निम्नांकित विवरण से तरलता अनुपात ज्ञात कीजिए। Inventories eighty thousand, working capital two lakh forty thousand, current assets four lakh. यहाँ पर क्योंकि हमको एक तो लिक्विड एसेट्स कैलकुलेट करना है और वर्किंग कैपिटल जो है वो एक नया पॉइंट यहाँ पर आ गया है, तो सबसे पहले हमको लिक्विड रेशियो कैलकुलेट करने के लिए लिक्विड एसेट्स की जरूरत पड़ेगी। तो लिक्विड एसेट्स कैलकुलेट करने के लिए क्योंकि करंट एसेट जो है वो हमारे पास दिया गया है, अगर इसमें से हम इन्वेंट्रीज को माइनस कर देते हैं तो जो डिफरेंस आता है, जो गैप बचता है, वही लिक्विड एसेट्स कहलाएगा। तो फॉर्मूला बेस्ड हम इसको लिखेंगे liquid assets equal to current assets minus inventories, यानी four lakh minus eighty thousand equal to three lakh twenty thousand. तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि एसेट्स जो है फोर लाख की दी गई है और अगर वर्किंग कैपिटल हम उसमें से माइनस कर देते हैं तो हमको करंट लाइबिलिटी भी मिल जाती है, जैसे कि हमने पिछले क्वेश्चंस में देखा था। तो यहाँ पर जो टोटल जो करंट एसेट्स है वो है फोर लाख के और जो वर्किंग कैपिटल है वो है टू लाख फोर्टी थाउजेंड। तो four lakh minus two lakh forty thousand ये हो जाएगा current liability one lakh sixty thousand. तो अब हमको लिक्विड एसेट्स भी हमने ज्ञात कर लिया है, करंट लाइबिलिटी भी हमने ज्ञात कर ली है, तो अब हम निकाल लेंगे लिक्विड रेशियो जो हो जाएगा three lakh twenty thousand divided by one lakh sixty thousand यानी two is to one. Bajaj limited ने अपनी चालू संपत्ति और दायित्वों के संबंध में निम्न जानकारी दी है। Current assets cash and cash equivalent three thousand, trade receivable sundry debtors fourteen thousand, bills receivable ten thousand, stock twenty six thousand, prepaid expenses one thousand, total total fifty four thousand. Current liabilities trade payable sundry creditors sixteen thousand, bills payable seven thousand, outstanding expenses four thousand, total twenty seven thousand. यहाँ पर हमको करंट एंड क्विक रेशियो यानी चालू और शीघ्र अनुपात जिस की हम हमको कैलकुलेशन यहाँ पर करनी है। और यहाँ क्योंकि हमको सबसे पहले जब हम करंट रेशियो निकालेंगे तो जैसे कि हमने पहले भी देखा कि current asset divided by current liability के बेस पे हम ये कैलकुलेट कर रहे थे और क्वेश्चन में करंट एसेट्स पूरा निकाल कर दे दिया गया है 54,000 और करंट लाइबिलिटी भी कैलकुलेट करके दे दी गई है 27,000। तो बहुत आसानी से हम यहाँ पर करंट रेशियो कैलकुलेट कर लेंगे जो कि हो जाएगा current ratio equal to fifty four डिवाइडेड बाई ट्वेंटी सेवन thousand यानी कि two is to one current ratio हो जाएगा। दूसरा हमको यहाँ पर क्विक रेशियो कैलकुलेट करना है। तो जैसे कि हमने वीडियो में देखा कि क्विक रेशियो कैलकुलेट करने के लिए हम लिक्विड एसेट्स का जो रेशियो है वो करंट लाइबिलिटी पे हम कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर करंट लाइबिलिटी तो हमारे पास दी गई है और लिक्विड एसेट्स हमको यहाँ पर कैलकुलेट करना है। तो लिक्विड एसेट्स हम यहाँ पे देख रहे हैं कि कौन कौन से ऐसे लिक्विड एसेट्स हैं, यानी कि तुरंत के तुरंत जो कैश में कन्वर्ट हो जाएँगे। तो यहाँ पर एक तो हमको कैश एंड कैश इक्विवेलेंट दिख रहा है थ्री थाउज़ेंड का। उसके बाद हमको यहाँ पर एक बिल्स रिसीवेबल दिख रहा है टेन थाउज़ेंड का, सन्ड्री डेटर्स दिख रहे हैं फोर्टीन थाउज़ेंड के। तो कुल मिलाकर यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ट्वेंटी सेवन थाउज़ेंड जो है वो ऐसे एसेट्स हैं जिनको हम लिक्विड एसेट्स मानते हैं। बाकी जो स्टॉक है और प्रीपेड एक्सपेंसेस है उनको हम लिक्विड एसेट्स नहीं मान सकते क्योंकि उनको कैश में कन्वर्ट होने में काफी समय लगता है। तो यहाँ पर लिक्विड या क्विक रेशियो का फॉर्मूला हो जाएगा liquid asset divided by current liability, यानी लिक्विड एसेट्स है हमारा ट्वेंटी सेवन थाउज़ेंड और करंट लाइबिलिटी भी हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ट्वेंटी थाउज़ेंड ही, कि ट्वेंटी सेवन थाउज़ेंड ही दिया गया है। तो ये हो जाएगा twenty seven thousand divided by twenty seven thousand यानी one is to one. Question में एक बात और कही गई है कि कंपनी की तरलता स्थिति पर टिप्पणी कीजिए कि कंपनी की जो quick and quick ratio calculate करने के बाद जो लिक्विडिटी है कंपनी की उसके बारे में क्या कहा जा सकता है। तो हम एक तो हमने क्योंकि वीडियो में भी देखा था कि चालू अनुपात अगर two is to one current ratio two is to one यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है और लिक्विड रेशियो जो है वो हमको वन इज टू वन दिखाई दे रहा है। तो हम ये मान सकते हैं कि सेटिस्फाई किया जा सकता है, एक संतोषजनक स्थिति में है। निम्न जानकारी से ज्ञात कीजिए, पहला चालू अनुपात, दूसरा तरल अनुपात, current ratio and quick ratio. Current investment forty thousand, inventories five thousand, trade receivable two thousand, short term borrowing twenty thousand, trade payable two lakh two thousand five hundred, short term provision three thousand, other current liabilities five thousand, short term loan and advances four thousand, tangible fixed assets one thousand, cash and cash equivalent ten thousand. यहाँ पर हमको क्योंकि सबसे पहले करंट रेशियो कैलकुलेट करना है और हमने देखा कि करंट रेशियो के लिए हमको चाहिए होता है करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी। तो सबसे पहले हम करंट एसेट्स की कैलकुलेशन कर लें। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि करंट एसेट्स में कौन-कौन सी मदें शामिल होंगी, क्वेश्चन को हम बहुत ध्यान से देखते हैं। तो यहाँ पर हमको मिलता है एक तो current investment forty thousand plus inventories दी गई है फाइव थाउज़ेंड की, प्लस ट्रेड रिसीवेबल दिया गया है two thousand, plus cash and cash equivalent है टू थाउज़ेंड, Plus cash and cash equivalent है टेन थाउज़ेंड और प्लस करेंगे हम इसमें short term loan and advances four thousand. तो टोटल यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सिक्सटी वन थाउज़ेंड की करंट एसेट्स है। अब करंट लाइबिलिटी हम कैलकुलेट कर लें तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि शॉर्ट टर्म बोरोइंग दिया गया है ट्वेंटी थाउज़ेंड का, ट्रेड पेबल्स दिए गए हैं टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड के, शॉर्ट टर्म प्रोविज़न दिया गया है थ्री थाउज़ेंड का और अदर करंट लाइबिलिटीज दी गई है फाइव थाउज़ेंड की। तो इन चारों पॉइंट्स को अगर हम जोड़ देते हैं तो हमको थर्टी थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड की करंट लाइबिलिटीज मिल जाती है। अब करंट रेशियो हम कैलकुलेट करें तो करंट रेशियो हमने देखा कि current asset divided by current liability है, तो करंट रेशियो हमारा है सिक्सटी वन थाउज़ेंड और करंट लाइबिलिटी हमारी है थर्टी थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड, यानी कि टू इज टू वन जो है वो करंट रेशियो हो जाएगा। दूसरा हम देख रहे हैं क्विक रेशियो। तो क्विक रेशियो हमको करना, कैलकुलेट करना है, जिसके लिए हमने फॉर्मूला देखा वीडियो में कि क्विक रेशियो का फॉर्मूला होता है quick assets divided by current liability. तो क्विक एसेट्स पहले हम कैलकुलेट कर लेंगे। क्विक एसेट्स के लिए यानी लिक्विड एसेट्स के लिए हमने देखा था कि करंट एसेट्स जो है उसमें से हम इन्वेंट्रीज को प्रीपेड एक्सपेंसेस, स्टॉक्स, ये सब हम माइनस कर देते हैं, तो जो बैलेंस बचता है वो क्विक एसेट्स कहलाता है। तो यहाँ पर हमको फॉर्मूला यहाँ पर लिखना है quick assets equal to current assets minus inventories minus prepaid expenses. तो करंट एसेट्स यहाँ पर है सिक्सटी वन थाउज़ेंड, इन्वेंट्रीज हमको दिखाई दे रही है फाइव थाउज़ेंड एंड प्रीपेड एक्सपेंस अगर होता तो हम माइनस करते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई अमाउंट नहीं दी गई है तो हम नील लिख सकते हैं यहाँ पर। ओवरऑल हम यहाँ पे कह सकते हैं कि क्विक एसेट्स जो है वो फिफ्टी सिक्स थाउज़ेंड ओनली है। अब क्योंकि हमने क्विक एसेट्स भी कैलकुलेट कर लिया है, करंट लाइबिलिटी भी हमने कैलकुलेट किया है, अब ये दोनों पॉइंट्स को हम फॉर्मूला में पुट कर देंगे, यानी ये हो जाएगा quick ratio equal to quick assets upon current liability, यानी कि fifty six thousand upon thirty thousand five hundred. तो क्विक रेशियो हो जाएगा यहाँ हमारा one point eight four is to one. एक व्यापार का चालू अनुपात थ्री इज टू वन और तरल अनुपात one point eight is to one है, और यदि कार्यशील पूंजी एक लाख साठ हजार रुपए हो तो कुल चालू संपत्ति और स्टॉक की गणना कीजिए। इस क्वेश्चन में हमको बहुत ध्यान से देखना है कि वर्किंग कैपिटल सिर्फ हमको दी गई है, अमाउंट में अगर हम देखें तो सिर्फ वर्किंग कैपिटल दी गई है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, लेकिन यहाँ पर हमको रेशियो कैलकुलेट करके दे दिया गया है, करंट रेशियो भी और लिक्विड रेशियो भी। तो हमको अभी तक हम जो प्रश्न बना रहे थे उसके अपोजिट हमको चलना है। वहाँ पर हम अमाउंट के बेस पे रेशियो कैलकुलेट कर रहे थे, यहाँ पर हमको रेशियो के बेस पे अमाउंट कैलकुलेट करनी है और अमाउंट हमको सिर्फ कार्यशील पूंजी यानी कि वर्किंग कैपिटल की दी गई है। तो ऐसे कंडीशन में हम करंट लाइबिलिटी को एक्स मान लेते हैं, suppose current liability equal to X. अब क्योंकि हमने फॉर्मूला देखा कि करंट रेशियो क्या होता है, current assets upon current liability, तो यहाँ हम फॉर्मूला लिखेंगे current ratio equal to current assets upon current liability.
तो क्योंकि करंट रेशियो क्वेश्चन में दिया हुआ है थ्री इज टू वन तो करंट रेशियो की जगह पर हम लिख लेंगे three upon one equal to current assets upon current liability लिखना है। तो करंट एसेट्स भी हमको नहीं मालूम है तो करंट एसेट्स की जगह हम करंट एसेट्स से लिखेंगे या फिर हम शॉर्टकट में सी ए लिख सकते हैं। या फिर हम शॉर्टकट में सी ए लिख सकते हैं और अपॉन करंट लाइबिलिटी को हमने एक्स मान लिया है तो उसकी जगह हम एक्स लिखेंगे। अब यहाँ पर जब हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं तो यहाँ हम देखते हैं कि थ्री को हम x से मल्टीप्लाई कर देंगे और सी ए को वन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा current assets equal to three x. अब क्योंकि हमको वर्किंग कैपिटल सिर्फ़ यहाँ पर दिया हुआ है तो उसके बेस पे हम x निकालने का प्रयास करेंगे। तो ये हो जाएगा working capital equal to current assets minus current liability. हमने इसके पहले कई क्वेश्चन में वर्किंग कैपिटल के बेस पे करंट लाइबिलिटी निकाला है, वर्किंग कैपिटल के बेस पे आ, हमने करंट एसेट्स निकाला है, लेकिन और यहाँ पर हम वर्किंग कैपिटल के बेस पे करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी के आधार पर एक्स यानी कि करंट लाइबिलिटी की गणना करेंगे। तो वर्किंग कैपिटल क्योंकि वन लाख सिक्सटी थाउज़ेंड दी गई है तो उसके नीचे हम वन लाख सिक्सटी थाउज़ेंड लिख लेंगे इक्वल टू करंट एसेट्स। यहाँ पर हमने देखा कि जो करंट एसेट्स है वो थ्री एक्स आ गया है और करंट लाइबिलिटी को हमने एक्स माना है, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस एक्स। तो नेक्स्ट स्टेप में ये हो जाएगा one lakh sixty thousand equal to three x में से वन एक्स से माइनस कर देंगे तो टू एक्स। अब जब हम x की वैल्यू यहाँ पर निकालेंगे तो हम देखेंगे ये हो जाएगा x equal to one lakh sixty thousand upon two, यानी कि x equal to हो जाएगा एटी थाउज़ेंड। तो x हमने क्या माना था, करंट लाइबिलिटी, तो x यानी कि हमने करंट लाइबिलिटी फाइंड आउट कर ली है एटी थाउज़ेंड। अब क्योंकि करंट लाइबिलिटी यानी x eighty thousand है और करंट एसेट्स कितना था, हम जब वर्किंग नोट बना रहे थे तो करंट एसेट्स कितना था, three x, current assets equal to three x. तो यहाँ पर हम करंट एसेट्स कैलकुलेट कर लेते हैं तो ये हो जाएगा current assets equal to three into x की वैल्यू कितनी है, एटी थाउज़ेंड, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू एटी थाउज़ेंड यानी टू लाख फोर्टी थाउज़ेंड। तो हमको करंट लाइबिलिटी मिल गई एटी थाउज़ेंड, करंट एसेट्स मिल गया टू लाख फोर्टी थाउज़ेंड। तो अभी हम यहाँ पे बहुत आसानी से क्विक रेशियो यानी लिक्विड रेशियो फाइंड आउट कर लेंगे, जिसका कि फॉर्मूला होता है लिक्विड। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और लिक्विड एसेट्स और करंट लाइबिलिटी फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पर इसका फॉर्मूला होता है quick ratio equal to liquid assets upon current liability. Quick ratio क्योंकि यहाँ पर 1.8 is to one दिया गया है तो क्विक रेशियो की जगह पर हम 1.8 अपॉन वन लिखेंगे और लिक्विड एसेट्स क्योंकि हमको फाइंड आउट करना है तो हम लिक्विड एसेट्स ही लिखेंगे या शॉर्ट में हम एल ए भी लिख सकते हैं और अपॉन एक्स कर देंगे और अपॉन एटी थाउज़ेंड कर देंगे।
अब जबकि हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो liquid assets equal to 1.8 point eight into eighty thousand ये हो जाएगा। तो लिक्विड एसेट्स हो जाएगा one lakh forty four thousand. और क्योंकि हम जानते हैं कि लिक्विड एसेट्स क्या होता है, जब हम करंट एसेट्स में से स्टॉक इन्वेंट्रीज जो होती हैं, प्रीपेड एक्सपेंसेस जो होते हैं, वो हम जब माइनस कर देते हैं तो हम लिक्विड एसेट्स फाइंड आउट करते हैं। फ़िलहाल यहाँ पर सिर्फ़ स्टॉक दिया गया है तो हम स्टॉक माइनस करेंगे। तो ये हो जाएगा liquid assets equal to current assets minus stock, यानी one lakh forty four thousand equal to two lakh forty thousand minus stock. तो अब जबकि हम इसको स्टॉक कैलकुलेट करेंगे तो स्टॉक हो जाएगा two lakh forty thousand minus one lakh forty four thousand और स्टॉक हो जाएगा नाइन्टी सिक्स थाउज़ेंड। चालू अनुपात तथा तरल अनुपात में अंतर। संबंध के आधार पर चालू अनुपात चालू अनुपात चालू संपत्ति व चालू दायित्व के मध्य संबंध स्थापित करता है, जबकि तरल अनुपात तरल संपत्ति और चालू दायित्व के मध्य संबंध स्थापित करता है। चालू अनुपात का आदर्श अनुपात टू इज टू वन होता है और तरल अनुपात का आदर्श अनुपात वन इज टू वन होता है। सूत्र चालू अनुपात का होता है चालू संपत्ति बटे चालू दायित्व यानी current assets upon current liability और तरल अनुपात यानी लिक्विड रेशियो का सूत्र होता है त्वरित संपत्ति बटे चालू दायित्व यानी liquid assets upon current liability. उद्देश्य के आधार पर यह कहा जा सकता है कि चालू अनुपात का मुख्य उद्देश्य है कि चालू संपत्ति से चालू दायित्व का भुगतान एक वर्ष में कर सकता है या नहीं। तरल अनुपात का उद्देश्य यह ज्ञात करना होता है कि व्यवसाय चालू दायित्वों का भुगतान तुरंत अथवा निकट भविष्य में कर सकती है अथवा नहीं।